Hello dosto Namaskaar, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं सुशील कुमार गुप्ता और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Knowledge Boosting। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है क्योंकि Credit Card के ऊपर मैंने तो बहुत सारे वीडियो अपलोड करे हुए हैं, आप लोगों को अवेयर करता रहता हूं कि क्या क्या चार्जेस लगते हैं, कैसे कैसे इसको यूज़ करना चाहिए और किस तरीके से इसको यूज़ करेंगे तो हम इसका मैक्सिमम बेनिफिट ले सकते हैं और कहाँ हम गलतियाँ करेंगे तो हमको ज़्यादा नुकसान हो सकता है। लेकिन फिर भी जो है कई बार जो है कुछ लोग अनजाने में या समझ नहीं पाते हैं इन चीज़ों को और वो इनके ट्रैप में फंस जाते हैं। तो आज ऐसे ही हमारे एक जो है ऑडियंस हैं मिस्टर हर्ष राजपूत जी, और इनका एक कमेंट आया था कि sir I am stuck in the in this trap, मेरे को दो लाख की लिमिट मिली हुई थी जिसमें मैंने तीस हज़ार का खर्चा किया था, मैं बीच बीच में भरता रहता था। आज वो अमाउंट इन्होंने इंटरेस्ट लगा लगा के एसबीआई ने तिरानबे हज़ार कर दिया, मेरी हेल्प करें। ये हर्ष राजपूत जी ने कमेंट किया। जब मैंने इस मैसेज को पढ़ा तो मेरे को भी बहुत दुख हुआ, आ, क्योंकि जो है आदमी Credit Card जब बहुत ही ज़्यादा नीड होती है, बहुत ज़्यादा इमरजेंसी होती है, तभी उसको यूज़ करता है। लेकिन अगर ऐसे में जानकारी अगर हमें ना रहे तो ये बैंक वाले हमारा कैसे जो है मिसयूज़ करते हैं, कैसे फ़ायदा उठाते हैं और हम इनकी पूरी तरह से चंगुल में फंस जाते हैं और एक तरह से जो है आदमी अंदर अंदर जो है डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। तो इन्होंने जो है जिस तरीके से जो चीज़ें इनके साथ हुई, क्यों हुई, जब मैंने इनके जो है सारे डिटेल्स को जो है मैंने पढ़ा तो मेरे को एक चीज़ समझ में आया कि ऐसा इनके साथ क्यों हुआ होगा, क्योंकि पूरी डिटेल ट्रांजैक्शन डिटेल तो इन्होंने मेरे को नहीं भेजी है, लेकिन मैं बता सकता हूँ कि इनके साथ में क्या हुआ। देखिए फ्रेंड्स, जो है आ, हमने आपको जो है अपने पहले वीडियोस में भी Credit Card से रिलेटेड जो वीडियोस हमने बनाए थे उसमें आप लोगों को बताया था कि जो है Credit Card पे बहुत सारे जो है चार्जेस लगते हैं, जैसे एनुअल रिन्यूअल फ़ी हो गई, लेट पेमेंट चार्जेस होते हैं, उसके बाद में रिवॉल्विंग इंटरेस्ट होता है, कुछ जीएसटी वगैरह होती हैं, ठीक है, कुछ और भी अगर स्पेशल सर्विसेज हैं तो वो चार्जेस होते हैं। कई तरह के चार्जेस के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था और अगर आप नहीं जानते हैं तो इसका लिंक मैं इस वीडियो में दे दूंगा, प्लीज़ उसको ज़रूर देख लीजिए। अगर आप Credit Card यूज़ करते हैं या नहीं यूज़ करते हैं, Credit Card लेने वाले हैं, तो ज़रूर जो है उन चार्जेस के बारे में आप जान लीजिएगा, ठीक है। अच्छा, अब इनके साथ क्या हुआ होगा, जो देखो, एक तो जब भी हम कोई भी जो है परचेज करते हैं Credit Card से, ठीक है, तो जब भी उसका बिल जनरेट होता है, बिल जनरेट होने के बाद में हमको 20 दिन का जो है टाइम मिलता है उस बिल को पे करने के लिए, ठीक है। तो एक होता है उसमें कि मिनिमम ड्यू अमाउंट, तो वो 20 दिन के पहले पहले अगर हमारे पास पूरे चार्जेस पे करने के टाइम नहीं है तो हमको वो मिनिमम ड्यू जरूर पे कर देना चाहिए। जैसे मान लीजिए कि आपका अगर दस हज़ार का बिल जनरेट हुआ है, अगर उसमें दो हज़ार रुपये मिनिमम ड्यू आया है तो उसको आप जो है ड्यू डेट के पहले पहले जरूर पे कर दीजिए, कैसे भी पे कर दीजिए, क्योंकि ये जो है बहुत ही जो है बहुत खतरनाक चार्जेस होते हैं। अगर आप इसको टाइम पे नहीं पे कर पाए तो कैसे आपको जो है मतलब बर्बाद करती हैं ये जो है बैंक्स जो हैं, वो मैं भी आपको बताने वाला हूँ, आप समझ जाएंगे। तो ड्यू डेट के पहले आपको एक चीज़ तो ध्यान रखना है कि आपको जो मिनिमम ड्यू है उसको जरूर पे कर देना है, पहला नंबर। अगर आप पूरा कर सकते हैं तो मच बेटर, यानी बहुत अच्छा है, ठीक है, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, आप अच्छे से इसका यूज करते रहिए, पहली बात। और दूसरा चीज होगा क्या, अगर आप जो है टाइम पे अगर आप जो है मिनिमम ड्यू पे कर देंगे, मतलब मिनिमम ड्यू जो है ड्यू डेट के पहले पे कर देंगे, तो आप बताते हैं किसकी चार्जों से बचेंगे, मैं स्क्रीन पे भी इसको लगा दूंगा। देखिए हाँ, तो जो इसमें जो है जो एसबीआई कार्ड में जो इनका मैंने जो है ये निकाला हुआ है, जो इनके लेट पेमेंट चार्जेज होते हैं वो किस तरीके से हैं, इनका जो स्लॉट है आपका अगर जो है पाँच सौ रुपये से कम अमाउंट है तो कोई चार्जेस नहीं आपको देने हैं। अगर 500 से हज़ार रुपये के बीच में है तो आपको जो है चार सौ रुपये देने हैं। अगर आपका दस हज़ार एक हज़ार से लेकर दस हज़ार के बीच में है तो आपको सात सौ पचास रुपये पे करने पड़ेंगे। ये लेट पेमेंट चार्जेस की बात कर रहा हूँ मैं। और ऐसे ही जो है ये रेंज इनका आगे बढ़ता जाता है, यानी कि अगर ये पचास हज़ार से ऊपर अगर अमाउंट है तो जो है इन्होंने मतलब उसको फ्रीज कर रखा हुआ है, यानी तेरह सौ रुपये से ज़्यादा का लेट चार्जेस नहीं लगेगा। तो जैसा कि ये जो है आ, आ, बता बता रहे हैं कि इन्होंने तीस हज़ार रुपये का जो है एक्सपेंड करे थे अपने Credit Card से, तो मैं मान के चलता हूं कि जो है ये पच्चीस हज़ार से लेके पचास हज़ार की रेंज के बीच में आएंगे तो ग्यारह सौ रुपये इनका लेट पेमेंट चार्जेस बनता है, ठीक है। अब ये ग्यारह सौ रुपये का लेट पेमेंट चार्ज, यानी अगर आप ड्यू डेट से पहले मिनिमम ड्यू अमाउंट नहीं पे करते हैं तो ग्यारह सौ रुपये तो आपको ऐसे ही लगा देंगे। इसके अलावा एसबीआई के जो रिवॉल्विंग इंटरेस्ट चार्जेस हैं वो 3.5 परसेंट पर मंथ, ठीक है, यानी 3.5 परसेंट पर मंथ ये आपका जो हो गया 42 परसेंट ईयरली पर एनम, यानी 42 परसेंट इंटरेस्ट जो है आपका एक साल का। और अगर आप जो है साल भर भी चूक जाते हैं, क्योंकि इस महीने जो इन्होंने लेट पेमेंट चार्ज लगाया, मान लीजिए कि आप पे ग्यारह सौ रुपये का लेट पेमेंट चार्ज लग गया, आप नहीं पे कर पाए, फिर उस पर ये जो है थ्री पॉइंट फाइव परसेंट साढ़े तीन परसेंट के रेट से इंटरेस्ट रेट लगाएंगे, जो अमाउंट आएगा आपके बेसिक अमाउंट में जोड़ देंगे, उस महीने ये फिर वेट करेंगे, फिर उस टोटल पे ये जो है, या चूंकि आपका रेंज बढ़ चुका होगा तो इस बारी आपको जो है फिर इंटरेस्ट रेट बढ़ चुका होगा, टोटल अमाउंट पे साढ़े तीन परसेंट रेट लगेगा और उसके ऊपर फिर जो है आपका Credit Card के चार्जेस लगेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप साल भर भी चूक गए, इनकी जो एक तरह से जो इन्होंने पॉलिसीज बना रखी हैं, अगर आप नहीं समझ पाए तो जैसा कि ये भाई साहब बोल रहे हैं कि हमने तीस हज़ार रुपये खर्चा किया और हमको इन्होंने बढ़ा के जो है इसे Credit Card पे जो कहीं इंटरेस्ट, कभी लेट पेमेंट, ठीक है, और कुछ उस पर जो आ, हमारा जो चार्जेस, जीएसटी, ये सारी चीज़ें लगा लगा करके नाइन्टी थ्री थाउजेंड तक बना दिया हुआ है। तो मेरा कहना यह है, अब ये बोल रहे हैं कि हम इसको इससे जो है कैसे इसको इस प्रॉब्लम से हम छुटकारा पाएं। देखो यहाँ पे एक ही रास्ता है, या तो आपके पास इतने पैसे हों आप पूरा एक बार में पे कर दीजिए, ठीक है, आप जो है मुक्त हो जाएंगे इनसे। या तो अगर आपके पास पे करने के लिए पैसे नहीं है तो आप सरेंडर बोल दीजिए, बैंक से बोलिए भाई मैं नहीं दे सकता इतने पैसे, फिर एक उसके साथ में सेटलमेंट होगा, वो खुद बोलेंगे कि ऐसा करो जी आप जो है आ, इतने पैसे दे दो, ठीक है, आपका जो है कार्ड वार्ड ये सब बंद कर देंगे। पर यहाँ नुकसान ये होगा कि सेटलमेंट के समय जो भी आपका जो भी आप अमाउंट इनको पे करेंगे, फिर इसके बाद ये आपका CIBIL स्कोर बेकार कर देंगे, आपको एक तरह से ब्लैक लिस्टेड कर देंगे। फिर फ्यूचर में जब कभी आपको कोई भी जो है Credit Card इशू होने में दिक्कत आएगी, आपको लोन मिलने में दिक्कत आएगी, क्योंकि आपका CIBIL रेट ये बर्बाद कर देंगे और वहाँ पे जो है ये एक तरह से आपका जो है ब्लैक लिस्ट कर देंगे। तो ये सारी प्रॉब्लम्स होंगी। तो दोस्तों मेरा यही कहना है कि अगर आप Credit Card यूज़ कर रहे हैं या करने जा रहे हैं, ठीक है, या बनवाने की सोच रहे हैं, तो ज़रूर बनवाइए, नीड में बहुत हेल्प करता है, ऐसा मेरा मानना है, ठीक है। और उसको अगर आप हिसाब से जो है सोच समझ के उसको प्लानिंग के तहत खर्च करते हैं तब कब उसका बेनिफिट लिया जा सकता है, इसके बहुत सारी डिटेल में हमने अपने दूसरे इसके जस्ट पहले जो मैंने वीडियो बनाया हुआ है वो उसमें आप देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि किस तरह के चार्जेस लगते हैं और कैसे उनको यूज़ करना चाहिए तो मैक्सिमम बेनिफिट हम ले सकते हैं। तो आप क्या सोचते हैं इस विषय में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और आज के लिए बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ये वीडियो दोस्तों में ज़रूर शेयर करिएगा क्योंकि ये उनके काम की चीज़ है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को ये वीडियो देखने के लिए। आप सभी का दिन शुभ हो।